Hello and welcome to your very own YouTube channel Desi Pataka. मैं हूँ आराधना आपके साथ। ये जो वीडियो मैं बना रही हूँ, ये sidharth Shukla के फैंस, Rashmi Desai के फैंस और shehnaaz Kaur Gill के फैंस के लिए बहुत जरूरी है देखना। वैसे तो एकता कपूर के फैंस भी इसे देख सकते हैं, पर अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो छोटे पर्दे की हर खबर, रिव्यू जानने के लिए आप Desi pataka को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। Ekta Kapoor broken but beautiful का तीसरा सीजन लेकर आ रही हैं। ये जो इनकी वेब सीरीज है, बड़ी ही चर्चित वेब सीरीज है, बहुत मशहूर वेब सीरीज है। अब भाई इसमें sidharth Shukla बतौर male actor, male lead actor के तौर पर नजर आने वाले हैं। अभी तक ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है, लेकिन sidharth Shukla कंफर्म है इस प्रोजेक्ट के लिए। अब ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि आखिर इनके साथ जो फीमेल एक्ट्रेस होगी वो कौन होगी। Rashmi Desai का नाम सामने आया और ये कहा जाने लगा कि रश्मि जो है वो sidharth के साथ broken but beautiful season तीन में नजर आएँगी। shehnaaz का नाम भी सामने आया कि shehnaaz Kaur Gill नजर आएँगी, लेकिन इसमें से एक नाम पर रिजेक्ट का ठप्पा लग चुका है और वो नाम है Rashmi Desai का। जी हाँ दोस्तों, सोर्सेस की माने तो Rashmi Desai कंफर्म रूप से इस शो का हिस्सा, इस वेब सीरीज का हिस्सा नहीं है। Rashmi Desai broken but beautiful season तीन में sidharth Shukla के साथ आपको नजर नहीं आने वाली है। अब सवाल तो क्या shehnaaz Kaur Gill नजर आने वाली है sidharth Shukla के साथ? देखो, इस पर कोई कंफर्मेशन नहीं मिल पा रही है कि shehnaaz होंगी या नहीं होंगी। Rashmi Desai नहीं है, ये कंफर्म हो गया है। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूँ कि बहुत जल्द एकता कपूर डिक्लेयर करने वाली है। वैसे तो वो अभी अनाउंस करने वाली थी शनिवार को ही, लेकिन उन्होंने नहीं करा क्योंकि फीमेल एक्ट्रेस पर बड़ी प्रॉब्लम हुई हुई है। और एकता ने दर्शकों को गोली ये दे दी कि भैया प्रोमो नहीं बना। बालाजी प्रोडक्शन अपने आप में बहुत बड़ा नाम है, बालाजी टेलीफिल्म्स, है ना, और अगर उसमें प्रोमो ना बन पाए तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कोई बहुत ही धमाका करने वाली है एकता कपूर। क्या कहना है आपका इस बारे में? आप किसके साथ sidharth को देखना चाहते हैं? रश्मि के फैंस को बुरा लगा या sidharth के फैंस को बुरा लगा? भाई मुझे कमेंट्स में जरूर लिखकर बताना। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलना। Good bye guys.